गुड मॉर्निंग दोस्तों। और क्रेडिट सुइस रिलेटेड एक और अब खबर आ चुकी है जो मार्केट के लिए थोड़ा सा इम्पैक्ट करेगी। वेल, खबर ये है कि करीब करीब 54 बिलियन डॉलर का जो एक पैसा है वो जो स्विस नेशनल बैंक है वो देगी, 54 बिलियन डॉलर। वेल, माना जा रहा है ये इसलिए दिया जाएगा ताकि लिक्विडिटी मेंटेन की जा सके। लिक्विडिटी मेंटेन करने के साथ साथ यहाँ पर हेल्प आउट करने की कोशिश की जा रही है। ये आखिर क्यों किया जा रहा है? ये इसलिए किया जा रहा है because FINMA जो कि स्विस फाइनेंशियल रेगुलेटर है, जैसे हमारे इधर बेबी होती है वैसे वहां की जो रेगुलेटर है उन्होंने इनको फोर्स किया हुआ है कि भैया कुछ तो तुमको करना पड़ेगा, हमारे इधर के देश की इतनी बड़ी बैंक है। तो इस चक्कर में इस चीज को वहां पर डाला जा रहा है। एज ए रिजल्ट क्या होगा, हो सकता है आज के मार्केट में जब यूएस मार्केट खुले तो इसको थोड़ा पॉजिटिव सेंटिमेंट में लिया जाए और क्रेडिट सुइस जो अब ऑलमोस्ट अपने ऑल टाइम लो पे चल रही है उस पे और थोड़ी डिसेंट रिकवरी आए नीचे की तरफ से। आप लोगों को बता दूं कि बड़े हैरानी की बात है कि भाई जहां पर हाल फिलहाल में खबर आई थी सिलिकॉन वैली बैंक की, जिसको हमने अपने चैनल पे भी कवर किया है, आ, उस पे ज्यादा प्रक्रिया नहीं की गई है, उसको बैंकरप्ट होने दिया गया, लेकिन वहीं पर इस बैंक को बचाने की कोशिश की जा रही है, जबकि इसमें पहले भी कितने सारे अकाउंटिंग स्कैंडल्स निकले हैं, अकाउंटिंग फ्रॉड्स निकले हैं, काफी सारी चीजें निकली हुई हैं, काफी सारे बैंकर्स ने यहाँ पे कस्टमर्स का खून चूसा है, बट स्टिल ये चीज की जा रही है। ये बड़े हैरानी की बात है कि ऐसा किया जा रहा है। एक तरीके से आप टेक्निकली देखो तो ये बेल आउट ही माना जाएगा। देखिए ये हमेशा से प्रक्रिया रही है, गवर्नमेंट्स हो, बैंक्स हो, क्रेडिट कंपनीज हो, वो हमेशा एक बिलीफ के साथ परफॉर्म करती है किसी भी देश में कि यार हम जितना भी रायता फैलाए ना, एट the end हमको कोई ना कोई बचा लेगा, हमारा बेल आउट हो जाएगा। लेकिन ऐसे में भारतीय बाजार में हमें किस चीज का ध्यान रखना है, हम उसकी बात करते हैं। सबसे पहले BankNifty की बात करते हैं और यहाँ पर हमने option chain अगर खोला हुआ है तो एक सिंपल सा चीज आपको दिख रहा होगा कि 39,500 और हमारा 39,000 ये एक की लेवल बन रहा है हाल फिलहाल के लिए, जो एकदम क्लोजेस्ट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है। आपको एक चीज समझनी पड़ेगी कि जिस तरह के ओआई एडिशंस भी चल रहे हैं ऑन बोथ द साइड 39 और 39,500, हम क्लोज हुए हैं 39,051 के आसपास, जो कि हमारे एडजस्टेड क्लोजिंग है, जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो हमें अगर यहाँ से थोड़ा सा बाउंस बैक दिखाना है, पॉजिटिविटी मेंटेन रखनी है, तो हमको 39,000 के ऊपर क्लोज होना पड़ेगा और 39,500 के ऊपर अगर एक डेढ़ घंटा हम सस्टेन करते हैं तभी हमको शॉर्ट कवरिंग की उम्मीद रखनी चाहिए, अदरवाइज नहीं रखनी चाहिए। याद रखिए कि मुझे जो लगता है कि प्राइवेट सेक्टर बैंक्स को ड्रैग किया जा सकता है ऑन एवरी हायर लेवल्स, तो हो सकता है एक दिन, एक दो दिन, दो तीन दिन अगर इसको ऊपर भी रखने की कोशिश की गई सेंटिमेंटल लिहाज से प्लस हमारी एक्सपायरी के लिहाज से, तो कहीं ना कहीं ये बाद में इस चीज को पीट सकते हैं। तो कृपया करके आज के सिर्फ प्राइस एक्शन अगर ऊपर जाता है तो उसके बेसिस पे आप डिसीजंस मत लीजिए अगर ऊपर जाता है। एक और चीज हम देख लेते हैं यहाँ पे, अगर मैं nifty की बात करता हूं तो nifty पे जो हमारा लेवल आ रहा है, देखिए एक चीज तो मैंने आपको पहले से कह के रखी हुई है कि भैया 17,400 जब तक नहीं टूटता है तब तक कृपया करके आप यहाँ पर पोजीशंस ना बनाएं। लेकिन उससे पहले अगर आप स्टिल बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो मैं आप लोगों को बता दूं कि आज के दिन पे एक्सपायरी के दिन के हिसाब से अगर जो सबसे की लेवल निकल रहा है based on option chain data, तो वो निकल रहा है 16,900, हम 972 के आसपास ही हैं। और दूसरा ऊपर के साइड पे आप देख रहे हैं तो 17,100। देखिए दोनों में से कोई सा भी साइड अगर 15-20 मिनट के लिए आज के दिन पे टूटता है, वहां पे सस्टेन करता है प्लस वॉल्यूम रहता है, तो वहां पर एक अच्छा खासा मोमेंटम देखा जा सकता है। आपको याद रखना पड़ेगा कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आज के दिन पे होगा प्राइवेट सेक्टर बैंक्स का performance. I repeat, private sector banks होंगे जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो अगर प्राइवेट सेक्टर बैंक परफॉर्म करते हैं तो ठीक है, अगर ये परफॉर्म नहीं करते हैं तो आप लोगों के लिए प्रॉब्लम होगा। By the way guys, like जरूर करते जाइए, इससे प्रोत्साहन मिलता है, और कमेंट्स में nifty लिख दीजिएगा, इसी तरह के क्विक और अपडेट्स चाहिए ही रहेंगे। और एक चीज मैं आपको बता दूं कि मैं पर्सनली पोजिशनल लॉन्ग्स में बार बार रिपीट कर रहा हूं, जब तक हम 17,400 के ऊपर नहीं निकल जाते मैं तब तक नहीं बनाने वाला हूं। और banknifty में पोजिशनल लॉन्ग्स में जब तक 40,500 ना बना लूं मैं तब तक नहीं करने वाला हूं। कुछ लोगों का यह सवाल आया था कि भैया ये तो ठीक है, ये बनता रहेगा, लेकिन आप ये एक चीज बताइए कि मान लीजिए हम ये पोजीशंस, अ, हमने एग्जिस्टिंग म्यूचुअल फंड्स हमारे चालू हैं, तो हमको उसमें क्या करना चाहिए? दोस्तों अपने म्यूचुअल फंड्स को कंटिन्यू कीजिए। म्यूचुअल फंड्स में पैनिक करने की जरूरत नहीं, बिकॉज म्यूचुअल फंड्स इटसेल्फ, आप क्या बोल रहे हैं, आप कह रहे हैं कि भैया मैं लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करूंगा। जब आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करोगे तो मार्केट ऊपर ऊपर जाएगा, फिर नीचे नीचे, फिर साइडवेज, फिर नीचे नीचे साइडवेज, लेकिन एट द एंड इसको ऊपर ही जाना रहता है, टाइम भले ही लग सकता है। तो आप म्यूचुअल फंड्स के एसआईपी उल्टा इन डिप्स पे थोड़ा सा बढ़ाइए, जैसे कि मैंने आपको बताया 16,800 अगर आता है तो मैं अपने पोजीशंस अपनी एसआईपीज की बढ़ाने वाला हूं। इसके साथ साथ अपने ईटीएफ्स में एक्सपोजर आप बनाइए। ईटीएफ्स की अगर मैं बात करूं तो आप निपॉन में, डिस्क्लेमर, कोई बाय और सेल रिकमेंडेशन नहीं है ना, ये स्पॉन्सर्ड वीडियो है, किसी ईटीएफ ने स्पॉन्सर नहीं किया है इस चीज को। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोग कर सकते हो, जैसे आपका, अ, ये हो गया, अ, अ, nifty बीज हो गया, बैंक बीज हो गया, जूनियर बीज हो गया, रियल एस्टेट में अगर आपको थोड़ा इंटरेस्ट है रियल एस्टेट बीज, लेकिन मेरे को कहीं ना कहीं लगता है कि रियल एस्टेट भी थोड़ा सा इन्फ्लेटेड हो रहा है, तो थोड़ा सा सतर्क रहिए। तो आपको क्या लगता है मार्केट अब यहाँ से क्या हो सकता है आने वाले हफ्ते में, कमेंट्स में जरूर बताइएगा। प्रयास पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अच्छा हाँ, सबसे इंटरेस्टिंग चीज है कि ये सारा option chain एनालिसिस और फ्री में ट्रेडिंग व्यू के चार्ट्स के फीचर्स का अगर आपको इस्तेमाल करना है तो आप धन का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे कर रहा था। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.